इस देश में Fasal Bima Yojna बहुत पहले से चल रही थी और उसमें इतनी विसंगतियां थी कि हर जिला में अलग अलग रेट था, अलग अलग अनाजों का अलग अलग रेट था और किसानों को प्रीमियम ज़्यादा देना पड़ता था और बीमा कम राशि का होता था।
जी। हुँ। जी।
राज खजाने पर बोझ न पड़े इसलिए सरकार ने कैपिंग लगा कर रखा था।
जी।
प्रधानमंत्री जी ने इसकी चिंता की। इस देश में प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, किसान जो परिश्रम करता है, पसीना बहाता है, कर्जा लेता है, घर का पैसा खर्चा करता है और आपदाओं के बाद जब उसका सर्वनाश होता है तो उसकी भरपाई नहीं होती थी, यानी इतनी विसंगतियां थी।
जी। जी, जी।
प्रधानमंत्री जी ने स्वयं इसकी चिंता की और प्रधानमंत्री Fasal Bima Yojna, मैं कहना चाहूँगा कि आज़ादी के बाद किसानों के लिए आज तक की सबसे बड़ी राहत देने वाली योजना है।
जी।
इस प्रधानमंत्री Fasal Bima Yojna में पूरे देश के लिए, सभी जिला के लिए एक प्रकार का प्रीमियम रेट है और सभी अनाज के लिए भी।
हुँ। जी। जी सर।
जो रबी का फसल है तो जितने फसल रबी के हैं किसान को मात्र डेढ़ प्रतिशत प्रीमियम देना पड़ेगा।
जी।
खरीफ की जितनी फसलें हैं सभी फसलों के लिए मात्र दो प्रतिशत प्रीमियम देना पड़ेगा।
जी। जी।
और जो एक कैपिंग थी कि कुल लागत का भुगतान नहीं होगा, तो उस कैपिंग को हटा दिया गया।
जी। जी। जी।
और इसके कारण इस बार बजट में जो पहले तीन हजार करोड़ रुपया उस पर खर्चा होता था, इस बार साढ़े पाँच हजार करोड़ रुपया, माने दो गुना वृद्धि इसमें की गई है।
जी। जी। जी।
और किसानों के भविष्य की सुरक्षा की ये सबसे बड़ी गारंटी की योजना है, उसके समृद्धि को सुनिश्चित करने की योजना है, उसके नुकसान की भरपाई की योजना है।
जी।
यानी आज तक जितनी भी योजनाएं चली किसानों के हित में, उससे सबसे बड़ी राहत की योजना है।
जी।